बियार वदान सभाच उनाव इमिली जीत से उत्साहित जेडियू अब उत्तरप्रदेश में भी महा गडबंदन मनाने की त्यारी में जुट गई है और इसके लिए तमाम छोटी पार्टियों को साधने की कवायत भी शुरू कर दी गई है इतना ही नहीं जनता दल जुनाइटिट के महा सचेव सुभाश पाठक ने तो एंडिये में सेद लगाने का दावा करते हुए अपना दल के महा गडबंदन में शामिल होने की बात तक कहड़ाली है बलही 2017 के विधान सभा चुनाव में अभी एक साल बाकी है लेकिन सियासी दलो ने इसकी तैयारी अभी से शुरू कर दी है सभा और बस्पा जहां एकला चलो की रहा पर निकल चुकी है तो वहीं जेडियू बिहार की तरज पर उत्तर प्रदेश में भी महा गडबंदन बनाकर बीजेपी को घेरदे की तैयारी में जुट गई है जेडियू महासेशिव सुभाश पाठक ने दावा किया है कि उन्होंने NDIA में सेंध लगाते हुए अपना दल को महा गडबंदन में शामिल कर लिया है अगर अपना दल NDA से नाता तोड़ कर महा कटवंदन में शामिल होती है तो बीजेपी को इसका खामियाजा आने वाले विधान सभाचुनाव में भुगतना पड़ता है वो भी ऐसे मौके पर जब बीजेपी दलितों को अपने पाले में करने में जुटी है अपना दल का अलग होना पुर्वानचल में बीजेपी के लिए मुसीबत का सबब बन सकता है बलही जेडियू महा गटवंदन के सहारे बीजेपी को घेरने की जड़ो जहद में चुटी है लेकिन उत्ते प्रदेश का हालात और यहां की सियासत बिहार से कई माईनों में अलग है सपा और बसपा जहां अपने दम पर चुनाव लड़ने का मन बना चुकी है तो वहीं तमाम छोटी पार्टियों को एक साथ जोड़ना भी किसी चुनावती से कम नहीं है 2017 में सप्ता का खुआप देखने वाली बीजेपी के खैमे में महा गटवंदन ने सेद लगाना शुरू कर दिया है अगर सब कुछ ठीक रहा तो 2017 में एंडिये का साथ छोड़कर महा गटवंदन का साथ देगी अपना दल सियासत के बिगड़ते और बंते समी करणों में किसका फायदा होगा और किसका नुकसान ये तो देखना होगा लेकिन शुरुवाती दौर में महागटवंदन ने एंडिये को पठकनी दे दी है